Hello, welcome to my YouTube channel health fitness and parenting. I am Shweta Tripathi, welcome to my YouTube channel. I hope सब आप अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सॉरी uh, थोड़ा डिले हो गया वीडियोस में, uh, थोड़ी बिजी थी और uh, मेरी तबीयत भी थोड़ी ठीक नहीं थी, तो इस रिगार्डिंग लेट हो गया। आज का जो वीडियो है वो हाई रिकमेंडेड हाई बीपी पे वीडियो है और सभी की क्वेरी थी कि हाई बीपी पे वीडियो बनाया जाए। तो हाई बीपी के साथ साथ मैं दो तीन चीज़ें आपको और भी बता देती हूँ, आगे वीडियोस भी करूँगी उसके। तीन आ, कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी हैं जो हमारी लाइफ स्टाइल ऐसी हो गई है, हमारा डाइट ऐसा हो गया है, हमारे जो हमारा बेसिक जो हमारी जो नीड्स है और जो हमारे बॉडी की नीड्स है जिस तरीके से है उससे नहीं मिलता है उसको, या हम उस अकॉर्डिंग नहीं रहते, तो हमें ये सारी प्रॉब्लम्स हमारी बढ़ती ही जाती हैं। प्लस एज का भी डिफरेंस होता है, एज भी अगर है तो उस अकॉर्डिंग ही बढ़ अप एंड डाउन होता रहता है। इसी तरह डायबिटीज़ का भी है, कुछ तो ये जेनेटिकल होता है और कुछ आजकल की जो लाइफ स्टाइल है, खाने का है, पीने का है, इससे भी काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ता है। और भी ढेर सारी प्रॉब्लम्स इससे रिलेटेड हैं, तो उसी से रिलेटेड आज हम बात करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता दूं आपको, जब हमारे जब हम या तो हमारा मेडिकेशन पे अगर हमारा बीपी हमें प्रॉब्लम हो गई है, हमारा डिजीज़ ये हाई बीपी की प्रॉब्लम है, तो मेडिसिन पे रहते हैं, मेडिकेशन उनका चलता है। कुछ लोगों का मेडिकेशन अभी नहीं चलता, उनको नहीं पता होता। तो अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम होती है तो इमीडिएटली डॉक्टर से आपको कंसल्ट करना चाहिए, बिकॉज क्या है, आपको उस टाइम पता नहीं होता है कि हमें क्या प्रॉब्लम हो रही है। सेकंड, अब मैं बात करती हूँ कि उसके सिम्टम्स क्या है हाई बीपी के। आ, मैं आपको बता दूं कि इन सारे सिम्टम्स में से तीन सिम्टम्स ऐसे नॉर्मल सिम्टम्स हैं कि आ, सारे ही पर्सन को, अगर मेरे को भी हाई बीपी की प्रॉब्लम हो रही है तो मेरे को भी होगी, अगर आपको भी हो रही है तो आपको भी होगी। हेडेक होना, आ, सर में दर्द होना, चेस्ट में लाइट पेन स्टार्ट होना, आई साइड थोड़ा सा ब्लर दिखना, आँख से थोड़ा कम दिखना, आ, बहुत ज़्यादा घबराहट होना, अनइजनेस फील होना, चक्कर आना, ये सारी चीज़ें बहुत ही नॉर्मल सी होती हैं। हमें ऐसा लगता है कि घर में बहुत घुटन सी हो रही है, हमें थोड़ा बाहर जाना चाहिए। तो ये जो सारे सिम्टम्स हैं बेसिकली इसमें से दो तीन चीज़ें होती हैं। नाक से ब्लड, बहुत सारे लोगों को नाक से ब्लड निकलने लगता है जब हाई बीपी होती है। सेकंड, यूरिन से भी ब्लड आने लगता है अगर हाई बीपी है तो। तो ये सारे सिम्टम्स में से दो या तीन सिम्टम्स तो मोस्टली आपको दिख ही जाएंगे। घबराहट हो रहा है, सर दर्द हो रहा है, हेडेक हो रहा है, ये सारी चीज़ें आपको दिख जाएंगी। अब आपको बता दूं कि अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम आपको फील हो रही है तो इमीडिएटली आपको फ्रेश एयर में फर्स्ट तो आपको बिल्कुल फ्रेश एयर में रहना है। सेकंड क्या आपको सीधे लेट जाना है, बिल्कुल टेंशन फ्री होके विदाउट स्ट्रेस आपको लेट जाना है। आपको 20 मिनट 30 मिनट लेटने के बाद जब आपको लगता है कि थोड़ा आप नॉर्मल हो गए तो उस टाइम आपको आप लेमन वाटर ले सकते हैं, नींबू पानी ले सकते हैं, आप नारियल वाटर ले सकते हैं, कोकोनट वाटर ले सकते हैं, आप बटर मिल्क ले सकते हैं जिसे छाछ कहते हैं हम, ये सारी चीज़ें ले सकते हैं। बटर मिल्क छाछ को आप विदाउट सॉल्ट लेंगे, बिना सॉल्ट के आपको ये सारी चीज़ें लेनी है। इमीडिएटली अगर आपके घर पे छाछ नहीं है, आपके घर पे नारियल पानी नहीं है, तो आप नींबू लेमन जो है बेसिक तौर पे सभी के घरों में मिलता है, और अगर आप नहीं भी रखते हैं तो आप आप कंपलसरी करो कि एक नींबू आपको अपने घर पे रखना ही रखना है। इससे क्या है, हमारी बॉडी हाइड्रेटेड, इमीडिएटली हाइड्रेटेड हो जाती है और थोड़ा सा कूल हो जाता है। और अगर आप डेली बेसिस पे नींबू पानी पीते हैं तो आप देखोगे कि आपके हाई बीपी में आपको काफ़ी रिलीफ मिल रहा है। थर्ड क्या है, आपको उस टाइम पे आप जब आपको थोड़ा सा फ्रेश लगने लगे, आपको लगे कि अब थोड़ा सा मेरे को ठीक लग रहा है, तो इमीडिएटली आप डॉक्टर से कंसल्ट करें कि उस टाइम पे आपका बीपी कितना है। तो डॉक्टर कैलकुलेट कर लेगा कि आपका उस टाइम पे बीपी कितना था और अभी आपका बीपी कितना है। बट आपको जब भी लगे इस तरह की प्रॉब्लम तो आप अपने बॉडी को, जैसे मैंने बताया, इस तरह से थोड़ा रिलैक्स करोगे तो आपको स्ट्रेस फ्री लगेगा, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। इमीडिएटली आपको ये चीज़ें करनी ही है। सेकंड क्या है, आपको जब भी आपको ऐसा लगे कि हमें घबराहट सी हो रही है और बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो रहा है, पसीना हो रहा है, उस टाइम भी आपको आपके बीपी आपका फ्लक्चुएट करता है, तो आपको हमेशा कंपलसरी कर लो अपने घर पे एक मशीन हर रेट की, बहुत से ब्रांड की अवेलेबल है, मेरे पास भी है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो उससे क्या है, आप बीपी मेजर करोगे, आपका बीपी अगर one eighty, one twenty, sorry, one twenty two eighty है तो वो नॉर्मल बीपी है। इससे अप होता है या डाउन होता है तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए या अपने डाइट में आपको अप एंड डाउन करना चाहिए। हाई बीपी वालों को कभी भी सॉल्ट जो है बहुत ही हाई नहीं लेना चाहिए, because क्या है और ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। सेकंड, आपको अपने डाइट पे ध्यान रखना है, हमेशा हमें लो डाइट ही लेना है। ये सारी चीज़ें तो हो गई जो इमीडिएटली अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो ये आप घर पे कर सकते हैं। सेकंड, हमें डाइट पे कंट्रोल करना है और किस किस रीजन से हमारा हाई बीपी होता है। एक तो हमारा सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो गया एज डिफरेंस। एक कभी-कभी एज डिफरेंस भी इतना होता है कि उससे भी हो जाता है। कई बार हमें आ, प्रॉब्लम्स कुछ ऐसी होती हैं ढेर सारे मेडिसिन ले रहे हैं या बहुत टाइम से हम मेडिकेशन पे हैं तो भी ये प्रॉब्लम बढ़ती जाती है। सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात जो है वो है वेट क्या। ओवर वेट वालों को भी ये प्रॉब्लम बहुत होती है। मैंने पहले भी बताया है कि अपने वेट पे कंट्रोल करना चाहिए because क्या अगर आपका ओवर वेट है तो आपको शुगर की भी प्रॉब्लम हो सकती है, आपको हाई बीपी की भी प्रॉब्लम हो सकती है, आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, ढेर सारी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। तो आप अपने वेट पे कंट्रोल करें। वेट के कंट्रोल के लिए और भी सारे वीडियोस हैं जो बिल्कुल नेचुरल हैं। आप वहाँ पे जाके मेरे HEALTH FITNESS AND PARENTING पे वहाँ पे देख सकते हैं ऐप पे। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है। आपको डाइट में अपने अजीनोमोटो ये सारी चीज़ें पैक्ड फूड अवॉइड करना है, ये सारी चीज़ें अवॉइड करना है। अब आपको लेना क्या है, आपको सिट्रस फूड लेना है, जैसे लेमन हो गया, ऑरेंज हो गया, ये सारी चीज़ें आपको लेनी है। इससे आप देखोगे कि काफ़ी आपको अच्छा फील भी होगा और आपका हेल्थ भी काफ़ी अच्छा होगा। एवोकाडो आप ले सकते हो जो आपके हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है। ब्रोकली ले सकते हैं आप, और डाइट में आप अपने सनफ्लावर सीड ऐड कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। flaxseed ऐड कर सकते हैं आप। जामुन जूस, जामुन ले सकते हैं सीजन में, अगर आप सीजन ऑफ हो गया है और जामुन नहीं मिल रहा है तो आप jamun juice ले सकते हैं। ये INDUZ AYURVEDA, ORGANIC INDUZ AYURVEDA में आपको दिख रहा होगा, बैक कैमरे से एक्चुअल में क्लियर नहीं आता है। Jamun juice INDUZ AYURVEDA में काफ़ी अच्छा इसका टेस्ट है और नेचुरल भी है, तो आप ये भी ले सकते हैं। और आप एलोवेरा जूस ले सकते हैं, आप आंवला जूस ले सकते हैं। आंवला जूस भी बहुत अच्छा है INDUZ AYURVEDA का, आप ले सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो आप मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक आपको वन टू टू स्पून आपको लेना है, वाटर में सोल्यूशन बना के आपको एक ग्लास में लेना है। दोनों में से आप एक ले सकते हैं, या फिर जामुन जूस लें या फिर आंवला जूस लें, ये ले सकते हैं आप। खाने में आपको अपने पल्सेस, दालें इंक्लूड करनी है, सोयाबीन इंक्लूड करना है, ये सारी चीज़ें आपको अपने खाने में इंक्लूड करनी है। आपको सबसे मेन बात जो है खाने में, आपको रॉक सॉल्ट, पिंक सॉल्ट जिसे हम व्रत में यूज़ करते हैं नॉर्मली, जिसे हम सेंधा नमक कहते हैं, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। मैं जो यूज़ करती हूँ डेली INDUZ AYURVEDA का रॉक सॉल्ट, मैं पिंक सॉल्ट यूज़ करती हूँ, बहुत अच्छा है। आपको कोई और भी लेना है तो कोई और किसी और ब्रांड का ले सकते हैं, ऑर्गेनिक ब्रांड, ढेर सारे ब्रांड्स अवेलेबल हैं, जो मैं यूज़ करती हूँ उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। तो इस तरीके से आपके जो मेडिसिन चल रही है उसको आपको स्किप नहीं करना है, उसको आपको टाइमली लेना है।
मेडिसिन को। और आपको टाइम टू टाइम अपना बीपी चेक भी करना है, डॉक्टर के पास भी जाना है। इस तरीके से आप अपने डाइट पे, अपने वेट पे और स्ट्रेस फ्री स्ट्रेस फ्री रहना है। बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। देखते हैं कि जब स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होता है, टेंशन बहुत ज़्यादा होता है, तो धीरे धीरे कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम हमारे ऊपर और भी हावी हो जाती है। तो इस तरीके से अपने खाने में थोड़ा सा अपने आपको योगा करना है, आपको मेडिटेशन करना है। मेडिटेशन अगर आप करते हैं तो 80 परसेंट आपको ये प्रॉब्लम आपकी कम हो जाती है। मेडिटेशन एंड योगा का भी एक सेपरेट वीडियो करके मैं डालूंगी ताकि आपको करने में इजी हो। तो इस तरीके से आप करके और अपना बहुत अच्छे से आप केयर कर सकते हैं। आजकल ये प्रॉब्लम बहुत ही नॉर्मल हो गई है, तो डरने वाली कोई बात नहीं है। मेडिकेशन पे अगर आप हैं तो डेली अपना जो टैबलेट है वो आप डेली ले, उसको स्किप करने की ज़रूरत नहीं है, because उससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए आपको मेडिसिन लेना है और ये सारी चीज़ें जो हर्बल है वो आप लेंगे तो इससे आपको सप्लीमेंट मिलेगा, आपको हेल्प मिलेगा, आपका बीपी जो है फ्लक्चुएट नहीं करेगा, आप बैलेंस रहेगा। Thank you, thanks for watching my YouTube channel. Bye, take care, bye bye.